नमस्कार, मैं हूं CA Alok Sethi और आप मुझे देख रहे हैं मेरे चैनल आलोक ए सेठी पे, जहां पे कि हम फाइनेंस की बात करते हैं और कुछ एक्सेल की वीडियोस अपलोड करते हैं। आज मेरा वीडियो बनाने का पर्पस है आपको अपडेट करना अबाउट द मार्केट्स। जैसा कि आप सबने देखा है कि market corrected by around three percent today. Market में आज एक भारी गिरावट देखने को मिली है और इसी कारण से बहुत सारे investors परेशान हैं, हैरान हैं और उन्हें समझ में नहीं आ रहा कि मार्केट गिरा तो क्यों गिरा इतना। तो आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये समझाना चाहूंगा कि क्या कारण थे जिसके कारण मार्केट में इतनी भारी गिरावट आई और एज ए इन्वेस्टर आपको आगे क्या करना चाहिए, किन बातों का आपको ध्यान रखना है और किस तरीके से अपनी इन्वेस्टमेंट जर्नी को आगे कंटिन्यू करना है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको ये बता देना चाहता हूं कि इस वीडियो पे हम किसी भी तरीके की कोई एडवाइजरी नहीं दे रहे हैं। ये एक प्योरली एजुकेशनल वीडियो है और यहाँ पर ना तो कोई आपको स्टॉक का रिकमेंडेशन दिया जाएगा, ना आपको कोई म्यूचुअल फंड का रिकमेंडेशन दिया जाएगा। हम सिर्फ प्योरली एजुकेशनल बात करेंगे। सेकेंड अपील मैं आपसे ये करना चाहूंगा कि अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब का बटन दबाएं और नोटिफिकेशन का बटन बेल प्रेस कर लें ताकि आपको जब भी नया कंटेंट हम अपलोड करें मेरे चैनल पे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए और आपका वैल्यू एडिशन हो सके, आपको नए latest update time to time मिलते रहे। सबसे बड़ा और पहला रीजन है यूक्रेन और Russia के बीच में बढ़ती बॉर्डर टेंशन। जी आपको पता ही होगा कि ये Russia और यूक्रेन के बीच में बहुत लंबे समय से बहुत बॉर्डर टेंशन चल रही है और लेटेस्ट रिपोर्ट्स के अनुसार Russia ने वन लाख से ज्यादा मिलिट्री सोल्जर्स, सोल्जर्स यूक्रेन पे पोस्ट कर दिए हैं और ऐसा वेस्टर्न यूनियन कंट्रीज का मानना है कि Russia एक वॉर के लिए प्रिपेयर कर रहा है। यूक्रेन और Russia के वॉर के फियर के कारण ही मार्केट के सेंटिमेंट्स नेगेटिव हो रहे हैं और ऐसे में जो बिग प्लेयर्स हैं और जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल investors हैं वो अपना पैसा इक्विटी से निकाल के सेफ हेवन्स में डालना चाहते हैं, जैसे कि गोल्ड और बॉन्ड्स। इसलिए इक्विटी में से पैसा बाहर निकल रहा है, एफआईआई सेलिंग कर रहे हैं और इक्विटी मार्केट डाउनवर्ड्स जा रहा है। और आप देखेंगे कि गोल्ड ने आज थ्री मंथ्स हाई टच किया है, फिफ्टी थाउजेंड से ऊपर गोल्ड का प्राइस चला गया। वो इसलिए क्योंकि एफआईआई इक्विटी से पैसा निकाल के डेट फंड और बॉन्ड्स और गोल्ड में इन्वेस्ट कर रहे हैं। इसके अलावा दूसरा सबसे बड़ा रीजन है क्रूड ऑयल के बढ़े हुए प्राइसेस। हाँ, क्रूड ऑयल के प्राइसेस तेजी से बढ़ रहे हैं। इसका एक कारण यूक्रेन और Russia के बीच में बढ़ते हुए बॉर्डर टेंशन भी है। जैसा कि आपको पता होगा कि Russia एक्सपोर्टर है, बहुत बड़ा एक्सपोर्टर है ऑयल का, और और इसी कारण से Crude ऑयल के प्राइसेस अपने रिकॉर्ड हाई पे हैं और 95 डॉलर पर बैरल तक टच कर चुके हैं। और आप तो ये जानते ही हैं कि Crude ऑयल पे सभी इकोनॉमिक एक्टिविटीज और इंडस्ट्रीज डिपेंडेंट होती है। तो जब Crude ऑयल का प्राइसेस बढ़ेगा तो सभी कमोडिटीज के प्राइस बढ़ते हैं और इसी कारण से इन्फ्लेशन भी बढ़ता है। इसका इंडियन इकोनॉमी और मार्केट्स पे भी भारी इंपैक्ट पड़ेगा क्योंकि इंडिया एक नेक्स्ट इंपोर्टर है। तो जब भी Crude ऑयल के प्राइसेस बढ़ते हैं तो हमारा इंपोर्ट्स महँगे हो जाते हैं और हमारी रुपी डॉलर की कॉस्ट जो है वो डिप्रिशिएट होना चालू हो जाती है और इसी कारण से फिस्कल डेफिसिट भी इंक्रीज हो सकता है। एक और रीजन भी है पहले दो रीजन के साथ में जो कि एक इंपॉर्टेंट रख, इंपॉर्टेंस रखता है मार्केट फॉल में, और वो ये है कि हाल ही में सीबीआई ने एबीजी ग्रुप की एक flagship company ABG shipyard limited के ऊपर एक फ्रॉड केस फाइल किया है। ABG Shipyard Limited एक शिप बिल्डिंग और रिपेयरिंग कंपनी है और सीबीआई के रिपोर्ट के अनुसार इस कंपनी ने 22, 28 बैंक्स के साथ 22,482 करोड़ का SCAM किया है। बहुत सारे बड़े बैंक्स जैसे कि SBI, ICICI bank, bank of Baroda etcetera ने अपना पैसा इस कंपनी को लेंड किया हुआ था और इसी के कारण, इस न्यूज के कारण आज आपने बैंक निफ्टी और बैंक पीएसयू निफ्टी में भी दो से ढाई परसेंट की गिरावट देखी है। तो ये वो सारे रीजन है जिसके कारण मार्केट आज तीन परसेंट से नीचे, तीन परसेंट से नीचे आ गया और बहुत भारी गिरावट हमें देखने को मिली। अब आते हैं एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन पे कि ऐसे में मार्केट में investors को क्या करना चाहिए। तो मैं कोई मार्केट एक्सपर्ट नहीं हूं, लेकिन मैं अपनी नॉलेज और अपने एक्सपीरियंस से आपको एक एडवाइस दे सकता हूं कि अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं और आप एक लॉन्ग टर्म Investing कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको इस मार्केट में अपना Capital प्रोटेक्ट करना चाहिए। That means अगर आप प्रॉफिट booking के लिए पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये मार्केट आपके लिए नहीं है, इसमें आपको अभी इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। अगर आप SIPs कर रहे थे तो आप SIPs को कंटिन्यू रख सकते हैं क्योंकि हर गिरते हुए मार्केट में आपको ज्यादा यूनिट्स मिलती हैं। लेकिन अगर आप अपना पैसा लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो this is not the right time to invest long term funds in the market. तो हमें करना क्या चाहिए? अगर आपके पास सरप्लस फंड्स हैं और आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो बेस्ट मीडियम है इन्वेस्टमेंट का एसटीपी मोड, जहां पे कि आप अपना पैसा लिक्विड फंड में पार्क कर सकते हैं और धीरे-धीरे on a daily basis you can do some STP to the equity market, so that जब भी मार्केट फॉल हो आपको ज्यादा नुकसान ना हो और आपको रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिले और लॉन्ग टर्म में आपका पैसा राइज हो जाए।
तो इसी के साथ हम अपना वीडियो यहाँ पे क्लोज करते हैं। होप आपको ये वीडियो से कुछ वैल्यू एडिशन मिला होगा, कुछ नई जानकारी मिली होगी। अगर मिली है तो अगेन मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मुझे मोटिवेशन मिलता रहे कि मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए बनाता रहूं और आप में ये अवेयरनेस जगाता रहूं। Thank you, धन्यवाद।